ग्राम पंचायत के पंच को जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से वोट डालकर चुना जाया रहता है, लेकिन हमें Panch Ke 5 Pramukh Karya के बारे में पता नहीं रहता कि पंच का आखिर काम क्या होता है। हम इस वीडियो में जो जनताओं द्वारा चुने गए हैं पंच, उनके 5 मुख्य कार्य क्या होते हैं, इसके बारे में इस वीडियो में हम जानेंगे। यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। यदि वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो लाइक जरूर करें। ग्राम पंचायत में पंच का विशेष महत्व होता है और पंच का कई सारे काम होता है, लेकिन हम इस वीडियो में 5 प्रमुख काम के बारे में जानेंगे और इसमें सभी काम को समेटेंगे। पहला होता है ग्राम सभा की बैठक को सफल बनाना और उस बैठक में स्वयं उपस्थित होना और बैठक को सफल बनाना। दूसरा होता है ग्राम सभा में अपने वार्ड के मतदाताओं को उपस्थित करना और सभी योजनाओं के बारे में जानकारी देना और उस योजना का लाभ वार्ड के मतदाताओं तक पहुंचाना। इसके अलावा अगला होता है ग्राम सभा की बैठक में कोरम पूर्ति करना। यदि कोरम पूर्ति न होता है तो उसकी जिम्मेदारी पंच की होती है। ये पंच की जिम्मेदारी होता है कि वो अपने वार्ड के जो मतदाताएं हैं या व्यक्ति हैं उनको बैठक में बुलाएं और कोरम को पूर्ति करें। अगला होता है ग्राम पंचायत में जितनी भी बैठकें होती है उसमें खुद पंच उपस्थित रहे और अपने वार्ड में जितनी भी समस्याएं हैं उनका समस्या का समाधान करें। अगला होता है अपने आचार और विचार को गरिमामय बनाए रखना। वार्ड में जितने भी मतदाता हैं या व्यक्ति हैं उनका और खुद पंच दोनों के मध्य आचार विचार एकदम गरिमामय बनाए रखना ये पंच की जिम्मेदारी होती है। अगला होता है शराब एवं अन्य नशीली चीज़ों से दूर रहना, ये पंच के लिए है और जो वार्ड में व्यक्ति हैं उनको भी इन शराब या नशीली चीज़ों से दूर रखना पंच की प्रमुख जिम्मेदारी होती है। यदि जानकारी आपको अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें।